प्रभात, पिछली कक्षा में हमने स्वरवर्णों का उच्चारन पढ़ा था आज हम स्वरवर्णों से उच्चारित शब्दों को देखेंगे और उनसे परिचित होंगे स्वरवर्णों के शब्दों का परिचे इस प्रकार है आ से अनार, आ से आम, छोटी इसे इमली, बडी इसे इंक, छोटा उसे उल्लू, बड़ा उसे उन, री से रीशी ए से एडी, आ से अनक, ओ से उखली, आउ से औरत, अंग से अंगूर, अह से कुछ नहीं फिर से हम एक बर इन वर्णों और शब्दों का उच्चारन दोहडाएंगे आ से अनार, आ से आम, इसे इमली, इसे इंक, उसे उल्लू, उसे उन, री से रीशी, ए से एडी, आ से आनक, ओ से उखली, आउ से औरत, अंग से अंगूर, आहा से कुछ नहीं छात्रों, आप इन सब उच्चारणों को बार बार दोहराएं और स्वर्वर्णों को बोलने का अभ्यास करें आप लोगों के लिए स्कूल की वेबसाइट में कुछ होमवक दिये गए हैं उन होमवक को आप अपनी हिंदी की कौपी में पूरा कर लीजिएगा और इसे सुंदर तरीके से लिखते हुए उच्चारण के सहित इसका अभ्यास बार बार कीजिएगा ताकि आप स्वर्वन्नों का अभ्यास और उसकी लिखावट को अच्छी तरह से समझ जाएं धन्यवाद